तो दोस्तों सबसे पहले तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे मैंने इसमें अपना नंबर लगा दिया और नंबर लगाने के बाद दोस्तों मुझे यहाँ पे ये वाला प्रॉब्लम आ रहा है। ऊपर यहाँ पे number not verified लिख के आ गया और नीचे यहाँ पे दोस्तों you need the official WhatsApp to login वाला प्रॉब्लम आ रहा है। तो दोस्तों अगर आपको भी आपके किसी भी WhatsApp के ऊपर ये वाला प्रॉब्लम आ रहा है, चाहे वो आपका gb whatsapp हो चाहे वो आपका ऑफिशियल WhatsApp हो, अगर आपको किसी भी WhatsApp के ऊपर you need the official WhatsApp to login वाला प्रॉब्लम आ रहा है तो इसका मतलब है कि आपके मोबाइल का आईपी एड्रेस जो है वो बैन हो चुका है, मतलब आपके मोबाइल का जो आईपी होता है वो बैन हो चुका है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने इस you need the official WhatsApp to login वाले प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं और कैसे अपने बैन WhatsApp को ईजी तरीके से चला सकती हैं। तो दोस्तों करते हैं वीडियो को स्टार्ट बगैर टाइम वेस्ट के और आपको बताता हूं कि कैसे आपने अपने इस प्रॉब्लम को सोल्व करना है। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे आपने बैक आ जाना है और बैक आने के बाद दोस्तों सबसे पहले आपने अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउजर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे मेरे मोबाइल में क्रोम ब्राउजर एप्लीकेशन पड़ा हुआ है। तो सबसे पहले आपने अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउजर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है और दोस्तों जो स्टेप मैं आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ आपने सेम टू सेम इन्हीं स्टेप को फॉलो करते जाना है, तो आपका hundred percent you need the official WhatsApp to login वाला प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों क्रोम ब्राउजर एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे आपने ऊपर सिंपल से सर्च कर देना है कॉन्टैक्ट WhatsApp. तो ऊपर यहाँ पे आपने कॉन्टैक्ट WhatsApp लिख के सर्च कर देना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे मैंने ऊपर कॉन्टैक्ट WhatsApp लिख लिया है। तो दोस्तों इसको लिखने के बाद यहाँ पे आपने इसको सर्च कर देना है। इसको सर्च करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपके सामने contact WhatsApp WhatsApp dot com की ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगी। तो यहाँ पे दोस्तों आपने इस वाली वेबसाइट के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे मेथड चेंज हो गया। दोस्तों पहले यहाँ पे लिखा होता था WhatsApp messenger support, WhatsApp business support, लेकिन यहाँ पे मेथड चेंज हो गया। अब दोस्तों यहाँ से आप अपने बैन WhatsApp को अनबैन कर सकते हो। दोस्तों आपने कैसे करना है, दोस्तों यहाँ पे लिखा होगा WhatsApp सपोर्ट और इसके नीचे ही दोस्तों यहाँ पे आपको बिल्लू सा छोटा सा कॉन्टैक्ट आस का ऑप्शन नजर आ रहा होगा। तो यहाँ पे आपने इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपने अपने बैन नंबर के रिलेटेड इन्फॉर्मेशन देनी होती है, जिससे उनको पता लग जाता है कि आपका कौन सा नंबर बैन कर दिया गया है, तो वो आपके उस नंबर को अनबैन कर देंगे। तो यहाँ पे दोस्तों आपने अपनी इन्फॉर्मेशन कैसे लिखनी है, दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे आपको लिखा नजर आ रहा होगा यूएस प्लस वन। तो यहाँ पे दोस्तों आपने इसके ऊपर क्लिक करके अपनी कंट्री सिलेक्ट कर देनी है, जिस भी आप कंट्री में रहते हैं, मतलब जिस भी कंट्री का आपका नंबर बैन हुआ है। तो यहाँ पे दोस्तों अपनी कंट्री सिलेक्ट करने के बाद इसके आगे ये जो आपको बॉक्स नजर आ रहा होगा दोस्तों इसमें आपने अपना वही वाला नंबर लगा देना है जो लगाने के बाद आपको you need the official WhatsApp to login वाला प्रॉब्लम आ रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों आपने अपना बैन नंबर लगा देना है और इसके नीचे दोस्तों लिखा होगा ईमेल एड्रेस और कंफर्म ईमेल एड्रेस। तो दोस्तों इन दोनों में आपने अपना वही वाला ईमेल लगा देना है जो इस वक्त आपके क्रोम ब्राउजर में login है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं अपनी इन्फॉर्मेशन लिख लेता हूँ, ऊपर मैं अपना बैन नंबर लगा लेता हूँ और नीचे दोनों में मैं एक ही ईमेल एड्रेस लगा लेता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों ऊपर मैंने अपना बैन नंबर लगा दिया और नीचे दोनों में मैंने एक ही ईमेल एड्रेस लगा दिया जो इस वक्त मेरे ब्राउजर में login है। तो दोस्तों यहाँ पे आपने अपनी ये वाली इन्फॉर्मेशन लिखने के बाद आपने इसको ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको नीचे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा how do you use WhatsApp वाला। तो इसका मतलब है कि वो आपसे पूछ रहे हैं कि आपका WhatsApp किस मोबाइल में था जब बैन हुआ। तो यहाँ पे दोस्तों आपने इस एंड्रॉइड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर देना है। इसको सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है दोस्तों नीचे आपको लिखा नजर आ रहा होगा please enter your message below. तो यहाँ पे दोस्तों इसके नीचे ये जो आपको बॉक्स नजर आ रहा होगा दोस्तों यहाँ पे आपने इस बॉक्स के ऊपर क्लिक कर देना है।
तो यहाँ पे दोस्तों आपने एक मैसेज लिखना है। दोस्तों यही वाला मैसेज मैं आपको इसी वीडियो को description में भी दे दूंगा, आपने सिंपल से वहां से इसको कॉपी करके यहाँ पे आपने इसको पेस्ट कर देना है। तो यहाँ पे दोस्तों आपने सेम टू सेम यही वाला मैसेज लिख देना है, लेकिन दोस्तों आपने इसमें कुछ चेंजेस भी करनी है। दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे लिखा नजर आ रहा होगा your name और इसके नीचे ही लिखा होगा your WhatsApp number. तो यहाँ पे दोस्तों आपने your name के आगे अपना नाम लिख देना है, जो भी आपका नाम होगा। जैसे मेरा नाम नदीम है तो मैं नदीम लिख लेता हूँ। तो यहाँ पे अपना नाम लिखने के बाद दोस्तों इसके नीचे लिखा होगा your WhatsApp number. तो यहाँ पे दोस्तों आपने अपना वो वाला नंबर नहीं लगाना जो आपका चल रहा हो, बल्कि यहाँ पे आपने अपना वो वाला नंबर लगाना है जो कि आपका बैन कर दिया गया है। मतलब जो नंबर लगाने के बाद आपको you need the official WhatsApp to login वाला प्रॉब्लम आ रहा है दोस्तों, यहाँ पे आपने अपना वो वाला नंबर लगा देना है। तो दोस्तों बैन नंबर लगाने के बाद आपको यहाँ पे नीचे नेक्स्ट स्टेप वाला ऑप्शन नजर आ रहा होगा, तो यहाँ पे आपने इस नेक्स्ट स्टेप वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे अब ये आपको एक आर्टिकल रेडी करके दे देंगे दोस्तों, जिसके थ्रू ये आपका नंबर अनबैन करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे इन लोगों ने हमें एक आर्टिकल रेडी करके दे दिया है। तो दोस्तों इस वाले पेज पे आने के बाद आपने इसको ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा सेंड क्वेश्चन का। तो यहाँ पे दोस्तों आपने सेंड क्वेश्चन वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों जो आपका क्वेश्चन होगा दोस्तों वो सेंड हो जाएगा। अब आपने सिंपल से यहाँ पे बैक आ जाना है और बैक आने के बाद दोस्तों जो भी आपका WhatsApp अब बैन कर दिया गया है दोस्तों आपने सिंपल से उसको ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे मैं इसको ओपन कर लेता हूँ, जो भी WhatsApp मेरा बैन कर दिया गया है। तो दोस्तों इसको ओपन करने के बाद यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे आपने इस एग्री एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों जो आपकी अपील है दोस्तों वो सेंड हो गई है। अब दोस्तों आपने सिर्फ 24 घंटे का वेट करना है अगर आप अपना नंबर डायरेक्ट login करना चाहते हैं, मतलब यहाँ पे लगा के अपना नंबर डायरेक्ट login करना चाहती हैं। तो यहाँ पे दोस्तों अब आपको बता देता हूँ कि अभी आपने अपना नंबर इसमें कैसे login करना है। तो दोस्तों अभी आपने इसमें अपना नंबर login करने के लिए दोस्तों यहाँ पे ऊपर आपको थ्री डॉट्स वाला ऑप्शन नजर आ रहा होगा। तो यहाँ पे आपने इस थ्री डॉट्स वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा लिंक एज कंपेनियन डिवाइस का। तो यहाँ पे दोस्तों आपने इस लिंक एज कंपेनियन डिवाइस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों जैसा कि मैंने आपको वीडियो के शुरू में भी बताया था कि आपके मोबाइल का आईपी एड्रेस बैन होता है, आपके मोबाइल का नंबर बैन नहीं होता। तो दोस्तों अब आपने सिंपल से यहाँ पे एक स्ट्रेटेजी लगानी है दोस्तों, वो आपने कौन सी लगानी है दोस्तों, अब आपने सिंपल से अपना दूसरा मोबाइल लेना है और उसमें आपने अपना यही वाला नंबर login कर लेना है जिसमें आपको you need the official WhatsApp to login वाला मसला आ रहा है। मैं आपको अपने इसी मोबाइल में करके बता रहा हूँ, लेकिन आपने अपना यही वाला काम दूसरे मोबाइल में करना है। आपने अपने दूसरे मोबाइल में एक ऑफिशियल WhatsApp ऐप को इंस्टॉल कर लेना है और उसमें आपने यही वाला नंबर login कर लेना है जो आपके आपका बैन कर दिया गया है। तो दोस्तों उस मोबाइल का आईपी एड्रेस बैन नहीं होगा तो उसमें आपका इजी तरीके से यही वाला नंबर login हो जाएगा। तो दोस्तों उसमें login करने के बाद अब आपने अपने बैन WhatsApp को इसी मोबाइल में कैसे चलाना है ये आपको बता देता हूँ। दोस्तों उस मोबाइल में आपने ऑफिशियल WhatsApp में नंबर login करने के बाद आपने सिंपल से अपने WhatsApp को ओपन कर लेना है। तो दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपको ऊपर थ्री डॉट्स वाला ऑप्शन नजर आ रहा होगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपने ऊपर इस थ्री डॉट्स वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको लिंक डिवाइस का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपने इस लिंक डिवाइस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा लिंक आर डिवाइस का। तो यहाँ पे दोस्तों आपने इस लिंक आर डिवाइस के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे आपने अपनी स्क्रीन का लॉक लगा लेना है और यहाँ पे दोस्तों अब आपके सामने कैमरा ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों जो आपका WhatsApp बैन है दोस्तों आपने सिंपल से उसके ऊपर आ जाना है और यहाँ पे आपके सामने क्यूआर कोड स्कैन हो जाएगा। और अब दोस्तों आपने जो दूसरे मोबाइल में अपना WhatsApp login किया उसका कैमरा ओपन हुआ है दोस्तों, आपने उसको इसके साथ स्कैन कर लेना है। तो अब मैं आपको इसको स्कैन करके दिखा देता हूँ।
तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो, यहाँ पे मैं इसको स्कैन कर रहा हूँ। दोस्तों अब मैं यहाँ पे इसको आपको लाइव स्कैन करके दिखा रहा हूँ ताकि आपको कोई भी अगर प्रॉब्लम देखने को मिले तो यहाँ पे आपको शो हो जाए। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों लोडिंग your chats नीचे वाले मोबाइल के ऊपर हो रहा है और यहाँ पे दोस्तों जो हमारा WhatsApp है दोस्तों वो दूसरे मोबाइल में भी लॉगिन हो चुका है जिसके ऊपर हमारा नंबर बैन कर दिया गया था। और यहाँ पे दोस्तों आप लाइव प्रूफ देख सकते हो दोस्तों, जिस WhatsApp के ऊपर मुझे you need the official WhatsApp to login वाला प्रॉब्लम आ रहा था दोस्तों वो मेरा उसी मोबाइल में यहाँ पे WhatsApp login हो चुका है। तो दोस्तों I hope आपको पता लग गया होगा कैसे आपने अपना you need the official WhatsApp to login वाला प्रॉब्लम सोल्व करना है और कैसे आपने अपने बैन WhatsApp में अपना नंबर लॉगिन करना है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लें। तो मिलता हूं आपसे ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट।